जसवंतनगर बाजार की ये बेफिक्री कोरोना का खतरा बढ़ा रही है। दो दिन की साप्ताहिक बंदी के बाद सोमवार को जसवंतनगर के बाजार खुले तो भीड़ उमड़ पड़ी। भीड़ का आलम यह था कि पूरा शहर जाम हो गया था। कोरोना वायरस का संक्रमण रोकने के लिए प्रदेश सरकार ने शनिवार व रविवार को साप्ताहिक बंदी घोषित कर रखा है। इसमें सिर्फ दवा व दूध की दुकानों को खोलने की छूट है। दो दिन की बंदी के बाद सोमवार को बाजार खुले तो सुबह से ही भीड़ उमड़ पड़ी। भीड़ का आलम यह था कि शहर के हर प्रमुख मार्ग पर जाम लगा था। बाजार में महिलाओं और पुरुषों में से कोई भी मास्क लगाए नजर नहीं आया। दो दिन की साप्ताहिक बंदी में जहां दुकानों के शटर गिरे रहे और सड़क व चौराहों में सन्नाटा पसरा रहा, वहीं सोमवार को बंदी खुलते ही हर तरफ लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी। इससे सदर बाजार में जाम की स्थिति बन गई। वाहनों को रेंग कर निकलना पड़ा। आज सोमवार को दो दिन बंदी के बाद बाजार खुला तो सब कुछ सामान्य सा लगा। पूरी तरह पहले जैसी स्थिति बहाल रही। लगा कि बाजार पुरानी रंगत में लौट आया है। बिना मास्क लगाए बाजार में घूमना, घूमते वाहन, दुकानों पर ग्राहकों की भीड़ और फड़ पर लगाने वाले तो बुधवार बाजार की तरह ही सजी एवं हर जगह जाम जैसी स्थिति रही। लग ही नहीं रहा था कि कोरोना काल चल रहा है। कोरोना कर्फ्यू की दो दिन की बंदी के बाद खुला है। चौराहे पर तैनात होमगार्ड जाम खुलवाने में नाकाम नजर आए। कोतवाली से जाम की सूचना पर पहुंचे आरक्षी नीरज चौहान एवं कृष्णकांत ने साथियों सहित बड़ी मशक्कत से जाम खुलवाया। बता दें कि आजकल बाजार पाँच दिन खुल रहा है। कोरोना कर्फ्यू के चलते शनिवार और रविवार को साप्ताहिक बंदी रहती है। खुले बाजार में भी कोविड 19 के नियमों के पालन के निर्देश हैं। मगर बाजार खुलने पर सुबह से ही बाजार भी भीड़ उमड़ी रही। न मास्क का प्रयोग और न दो गज की दूरी तथा न ही इन्हें कोरोना का डर था। बस पहले सामान लेने की चाहत में एक के ऊपर चढ़ते लोग। दोपहर में कुछ समय की बारिश भी इनके कदम न रोक सकी। खरीदारों में महिलाओं के साथ बच्चों शामिल रहे। फड़ों को बाजार भी बाजार की तरह सजा रहा। जसवंतनगर से प्रदीप सिंह चौहान की रिपोर्ट। City Today Samachar, बुलंद भारत, बुलंद खबर।
आप देख रहे हो City Today Samachar, बुलंद भारत, बुलंद खबर।